Hello, good evening. सामान्य अध्ययन का पेपर वास्तव में होता आसान है, लेकिन सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन आपको इसी में होता है और उस कन्फ्यूजन से निकलने का सबसे बेहतर तरीका है लगातार अभ्यास करना और कंफ्यूज करने वाले सवालों को देखते रहना। आज के इस क्विज क्लास में आपका स्वागत है। पहला सवाल, मधुमक्खियों के प्रजनन एवं प्रबंधन को क्या कहते हैं? Option A sericulture, option B silviculture, option C pisciculture या ऑप्शन डी एपीकल्चर। इसका सही जवाब ऑप्शन डी एपीकल्चर है। एपीकल्चर का मतलब मधुमक्खी पालन, जबकि सेरीकल्चर का मतलब रेशम कीट पालन से है। सिल्वीकल्चर में वनों की खूबसूरती को निखारा जाता है और पीसीकल्चर का संबंध मत्स्य पालन से है। दूसरे सवाल की तरफ हम लोग चलें। नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? Option A hockey, option B football, option C kabaddi या ऑप्शन डी नौका दौड़। इस सवाल का जवाब वास्तव में ऑप्शन डी नौका दौड़ होगा। नेहरू कप अगर होता तो नेहरू कप फुटबॉल से जुड़ा है, जबकि नेहरू ट्रॉफी का संबंध नौका दौड़ से है। Nehru trophy boat race Kerala की प्रमुख स्नैक बोट रेसों में एक है। इसका आयोजन हर वर्ष अगस्त माह के दूसरे शनिवार को किया जाता है और इसे देखने के लिए बड़ी तादाद में लोग जुटते हैं। तीसरा सवाल आज का, वह प्रथम महिला कौन थी जिसने सात प्रमुख सागर तैरकर पार किए? Option A Chandni, option B Bula Chaudhary, option C Mridula Rajeev या ऑप्शन डी प्रिया शानभाग। सही answer option B Bula Chaudhary होगा। बुला चौधरी एक लंबी दूरी तय करने वाली तैराक हैं। वह विश्व की प्रथम ऐसी महिला हैं जिन्होंने पांचों महाद्वीप के सातों समुद्र तैरकर पार किए हैं। उन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है और उन्हें जलपरी की उपाधि दी जा चुकी है। अगला सवाल चार नंबर, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? Option A Sardar Patel, option B Mahalanobis, option C Dadabhai Naoroji या option D B K V Rao. सही answer option C Dadabhai Naoroji है। दादा भाई नौरोजी, जिन्हें भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है, इस क्षेत्र में अग्रणी थे। उन्होंने 1876 में राष्ट्रीय आय का पहला अनुमान तैयार किया था। अगला क्वेश्चन पांच नंबर, भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है?
ऑप्शन ए हेगन कक्कल प्रपात, ऑप्शन बी शिमला प्रपात, ऑप्शन सी कुंचिकल जलप्रपात या ऑप्शन डी कोटालम प्रपात। सही आंसर ऑप्शन सी कुंचिकल जलप्रपात है। कुंचिकल जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। यह कर्नाटक के शिमोगा जिले में बराही नदी द्वारा बनाया गया है। यह लगभग 455 मीटर ऊंचाई पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर छः, जूट उत्पादन में सबसे प्रचुर प्रदेश कौन सा है? Option A Tamil Nadu, option B Paschim Bengal, option C Odisha या ऑप्शन डी केरल। सही जवाब ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल है। भारतीय राज्यों में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक पश्चिम बंगाल है। लगभग पचासी प्रतिशत जूट का उत्पादन गंगा डेल्टा के क्षेत्र में किया जाता है और यह भी कहा जाए कि विश्व में प्रथम स्थान भारत को जूट के उत्पादन में है। अगला क्वेश्चन सात नंबर, ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन ए आयन मंडल, ऑप्शन बी बहिर्मंडल, ऑप्शन सी क्षोभमंडल या ऑप्शन डी समताप मंडल। सही जवाब ऑप्शन डी समताप मंडल होगा, यानी स्ट्रेटोस्फीयर। यह स्ट्रेटोस्फीयर के निचले भाग में पृथ्वी की सतह से लगभग 10 किलोमीटर और 30 किलोमीटर के बीच में पाया जाता है। ओजोन की परत की जो खोज है वह 1913 में फ्रांस के भौतिकविद फैब्री चार्ल्स और हेनरी बुसोन ने की थी। इसे भी आप ध्यान में रखना। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है आप लाइक कर दे भाई वीडियो को। अगर आप नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लें। ऐसे कंटेंट हम लोग यहाँ पे प्रतिदिन लेकर के आते हैं। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर, अंग महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? Option A Vaishali, option B Kaushambi, option C Shravasti या ऑप्शन डी चंपा। सही जवाब ऑप्शन डी चंपा है। अंग प्राचीन भारत के सोलह महाजनपदों में एक था। इसका सबसे प्रथम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है। महाभारत के अगर साक्ष्य अनुसार देखा जाए तो आधुनिक बलिया यानी उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्र है वह अंग प्रदेश के क्षेत्र में आता था। क्वेश्चन नंबर नौ, शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? Option A Assam, option B Kerala, option C Arunachal Pradesh या ऑप्शन डी तमिलनाडु। सही आंसर ऑप्शन बी है। केरल की जो शांत घाटी है वह 89 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है, जो अपनी घनी जैव विविधता के लिए मशहूर है। क्वेश्चन नंबर दस, भारत का केंद्रीय औषध अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? Option A Delhi, Option B Lucknow, option C Chennai या ऑप्शन डी बेंगलुरु। सही जवाब ऑप्शन बी है लखनऊ। केंद्रीय औषधि संस्थान या इसे the central drug research institute हम बोल सकते हैं, स्वतंत्रता के पश्चात देश में स्थापित सबसे बड़ी प्रयोगशाला में से एक है। यह संस्थान भारतीय विज्ञान एवं उद्योग अनुसंधान परिषद के संरक्षण में काम करने वाली उनचालीस प्रयोगशालाओं में से एक है। अगला सवाल आज का ग्यारह नंबर, मानव विकास सूचकांक किसने विकसित किया था? Option A Amartya Sen, option B Montek Singh, option C Mahbub ul Haq या ऑप्शन डी फ्रीडमैन। सही जवाब ऑप्शन सी महबूब उल हक है। ये पाकिस्तानी अर्थशास्त्री हैं। पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महबूब उल हक द्वारा विकसित किया गया था इसे और इसका उपयोग संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के मानव विकास रिपोर्ट कार्यालय द्वारा देश के विकास को मापने के लिए किया गया था। क्वेश्चन नंबर बारह, नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? Option A Mahanadi, option B Godavari, option C Krishna या ऑप्शन डी ताप्ती। सही जवाब ऑप्शन बी गोदावरी है। नासिक गोदावरी नदी के किनारे बसा हुआ है। यह महाराष्ट्र के उत्तर पश्चिम में मुंबई से 150 किलोमीटर और पुणे से 205 किलोमीटर दूरी में स्थित है। यह शहर प्रमुख रूप से हिंदू तीर्थयात्रियों के लिए एक प्रमुख केंद्र है। क्वेश्चन नंबर तेरह, पेनिसिलिन किससे प्राप्त की जाती है? ऑप्शन ए फफूंद, ऑप्शन बी जीवाणु, ऑप्शन सी वायरस या ऑप्शन डी शैवाल। सही जवाब ऑप्शन ए फफूंद होगा। पेनिसिलियम के पौधे से पेनिसिलिन फफूंद प्राप्त होता है। इसका व्यवहार तपेदिक तथा अन्य विभिन्न रोगों में किया जाता है। पेनिसिलिन का आविष्कार ब्रिटेन के वैज्ञानिक सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928-29 में किया था। क्वेश्चन नंबर चौदह, मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस नगर में स्थित है? Option A Agra, option B Jaipur, option C Ahmedabad या ऑप्शन डी लाहौर। सही जवाब ऑप्शन ए आगरा होगा। मोती मस्जिद मुगल बादशाह शाहजहां द्वारा बनवाई गई मस्जिद है जो आगरा के लाल किले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता। पहला option vitamin B twelve, option B vitamin C, option C vitamin D या ऑप्शन डी विटामिन के। वास्तविक आंसर विटामिन डी होगा, जो हमारे शरीर को अधिकांश विटामिन डी सूरज की किरणों से ही मिल जाती है। इसके अलावा दूध, दही, पनीर आदि में भी विटामिन डी मौजूद होता है।
क्वेश्चन नंबर 16, WTO का मुख्यालय कहाँ है? Option A Doha, option B Geneva, option C Uruguay या ऑप्शन डी न्यूयॉर्क। सही जवाब ऑप्शन बी जिनेवा होगा। विश्व व्यापार संगठन यानी WTO एक बहुपक्षीय संस्था है जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का नियमन करती है। इसकी स्थापना पहली जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई और इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में है। फिलहाल एक सौ चौंसठ देश इसके सदस्य हैं। भारत शुरू से ही WTO का सदस्य रहा है। आज विश्व के 98% व्यापार WTO के दायरे में होते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित में से किसको किसी कोशिका में अचल संपत्ति माना जाता है? Option A carbohydrate, option B nucleic अम्ल, ऑप्शन सी प्रोटीन या ऑप्शन डी वसा। सही जवाब ऑप्शन बी न्यूक्लिक अम्ल होगा। न्यूक्लिक अम्ल या न्यूक्लिक एसिड बहुलक मैक्रो अणु अर्थात विशाल जैव अणु होता है जो एक लकिक न्यूक्लिक यूटाइड्स की श्रृंखलाओं से बनता है। जैव रासायनिकी के परिप्रेक्ष्य में ये अणु अनुवांशिक सूचना पहुंचाने का काम करते हैं, साथ ही ये कोशिकाओं का ढांचा भी बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? ऑप्शन ए 1699, ऑप्शन बी 1707, ऑप्शन सी 1680 या ऑप्शन डी 1650। सही आंसर इसका 1699 ऑप्शन ए होगा। खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह जी ने 1699 को बैसाखी वाले दिन आनंदपुर साहिब में की थी। क्वेश्चन नंबर 19, प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? Option A isoprene, option B styrene, option C ethylene या ऑप्शन डी ब्यूटाडाइन। सही आंसर इसका ऑप्शन ए आइसोप्रीन है। प्राकृतिक रबड़ आइसोप्रीन का एक बहुलक है। आज का अंतिम सवाल क्वेश्चन नंबर 20, युआन किस देश की मुद्रा है? Option A Japan, option B Italy, option C Yugoslavia या ऑप्शन डी चीन। सही जवाब इसका चीन होगा। चूंकि जापान की मुद्रा येन है, इटली की मुद्रा यूरो है, युगोस्लाविया की मुद्रा दिनार है और चीन की मुद्रा युआन है। अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कंटेंट अगर आपको पसंद आ रहा है तो आप लाइक करें। कुछ विशेष अगर आप चाहते हैं इसी तरह के और वीडियो तो आप कमेंट जरूर करें। Thank you.